Hello everyone, welcome back to Kirankaurskitchen. तो आज हम बनाएंगे बहुत ही टेस्टी सी aamras और masala puri. तो हमेशा की तरह वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियोस को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं रेसिपी। तो यहाँ पर मैंने दो आम लिए हैं। तो अब सबसे पहले हम आम को छील लेंगे। तो यहाँ पर मैंने बादाम आम लिए हैं। अगर आपके पास अल्फोंसो आम हो तो बहुत ही बढ़िया रहेगा, क्योंकि उसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है aamras में। तो यहाँ पर आम अच्छे से हमने छील लिए हैं। इसके बाद हम इसे रफली काट लेंगे एक मिक्सर ग्राइंडर में, क्योंकि हमें इसकी प्योरी बनानी है। तो यहाँ पर मैं डायरेक्टली इसे मिक्सर ग्राइंडर जार में ही कट कर रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने दोनों आम अच्छे से कट कर लिए हैं। अब इसमें हम तीन से चार चम्मच चीनी ऐड करेंगे। तो चीनी जो है वो डिपेंड करता है कि आम कितना मीठा है, उस हिसाब से चीनी की क्वांटिटी कम और ज़्यादा होगी। उसके बाद हम इसमें थोड़ा सा इलायची पाउडर ऐड करेंगे, बहुत ही अच्छा फ्लेवर देगा aamras में। और दो से तीन चम्मच पानी ऐड करके हम इसे एकदम स्मूथली पेस्ट बना लेंगे। तो देखिए यहाँ पर आम बहुत अच्छे से ग्राइंड हो चुका है। तो बस यहाँ पर जो है हमारा aamras बनकर रेडी है। तो इसे मैं निकाल लूँगी एक सर्विंग बाउल में और इसे हम रख लेंगे फ्रिज में ठंडा होने के लिए, ताकि aamras जो है वो ठंडा ही अच्छा लगता है। तो चलिए नेक्स्ट स्टेप, यहाँ पर हम बनाएंगे पूरी। तो यहाँ पर मैंने लिया है एक बड़ा कप गेहूं का आटा। उसमें हम नमक ऐड करेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे, आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर ऐड करेंगे। और यहाँ पर मैंने थोड़ी सी कसूरी मेथी ली है, इसे इस तरह से हम क्रश करके इसमें ऐड कर लेंगे। बहुत ही अच्छा फ्लेवर देगी पूरी को। उसके बाद इसमें हम पानी ऐड करते हुए एक सख्त आटा लगा लेंगे, जिस तरह से हम पूरी का आटा लगाते हैं। तो यहाँ पर मैं ऑयल नहीं ऐड कर रही, क्योंकि पूरी के आटे में अगर ऑयल ऐड करते हैं तो पूरी फ्राई होते वक्त बहुत ज़्यादा तेल एब्जॉर्ब कर लेती है। तो हम इसे सिर्फ पानी से गूंथेंगे। तो अच्छे से सारी चीज़ों को पहले हम आटे के साथ मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हम इसका सख्त आटा लगा लेंगे। तो देखिए कुछ इस तरह से आटा हमने लगा लिया है। तो यहाँ पर सख्त आटा हमारा गूंथ करके रेडी है। तो इसे हम पाँच मिनट के लिए रेस्ट के लिए रख लेंगे। तो पाँच मिनट हो चुके हैं। तो थोड़ा सा ऑयल में लगा रही हूँ ताकि ये चिपके ना, और अच्छे से हम आटे को चिकना कर लेंगे। तो देखिए आटा अभी भी सख्ती है, हमें सॉफ्ट नहीं लगाना आटा। तो यहाँ पर आटा भी अच्छे से चिकना हो चुका है। अब इसकी हम छोटी-छोटी लोई बना लेंगे, जिस तरह से हम पूरी की लोई बनाते हैं, छोटे-छोटे बॉल्स। तो यहाँ पर मैंने सारी लोइयाँ बना करके रेडी कर ली हैं। अब इसे हम बेलेंगे छोटी-छोटी पूरी।
तो थोड़ा सा यहाँ पर मैंने सूखा आटा लगाया था ताकि ये चिपक रहा था। तो इस तरह से हम छोटी छोटी पूरी बेल कर रेडी कर लेंगे, कुछ इस तरह से। तो यहाँ पर मैंने सारी पूरियाँ बेल कर रेडी कर ली है। साथ ही में यहाँ पर मैंने तेल भी गर्म कर लिया है। तो चलिए पूरी ऐड कर लेंगे तेल में। तो देखिए कुछ इस तरह से प्रेस करते हुए हम पूरी को फ्राई करेंगे तो कितनी अच्छे से पूरी हमारी फूली है। तो आटा हमने सख्त लगाया था, उस वजह से ही पूरी अच्छे से फूली है। अगर आटा सॉफ्ट होता तो पूरी इतने अच्छे से नहीं फूलती। तो बस यहाँ पर पूरी भी अच्छे से फ्राई हो चुकी है, निकाल लेंगे हम तेल से। उसी तरह से हम यहाँ पर दूसरी पूरी भी फ्राई कर लेंगे। तो अगर आपको रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियोस को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और आप भी ज़रूर ट्राई करके देखिएगा, बहुत ही टेस्टी रेसिपी है। यहाँ पर दूसरी पूरी भी हमारी फ्राई हो चुकी है, इसे हम सर्व करेंगे ठंडे ठंडे aamras के साथ। मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय, thanks for watching.